नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे legislative council और legislative assembly दोनों की पावर्स, फंक्शंस, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, रोल्स के बीच में क्या क्या डिफरेंसेस हैं, क्या क्या इनके बीच में अंतर है। सो सबसे पहले शुरू करते हैं सबसे बड़े पॉइंट के साथ, और सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि जो legislative council है उसका अस्तित्व भी डिपेंड करता है legislative assembly पे। विधान परिषद का अस्तित्व डिपेंड करता है विधानसभा के ऊपर। एक विधानसभा डिसाइड करेगी किसी राज्य में legislative council होगी या नहीं होगी। वो इसके लिए एक रिकमेंडेशन भेजेगी पार्लियामेंट को, और पार्लियामेंट से फिर उस स्टेट में legislative council बना दी जाएगी, या फिर उसको वो हटाने के लिए हटाने के लिए भी रिकमेंडेशन भेज सकती है। अब जो legislative councils हैं वो भारत की हर स्टेट से में नहीं है, सिर्फ छः ऐसे स्टेट हैं जहाँ पर legislative council यानी कि विधान परिषद एग्जिस्ट करती है, और वो है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र और कर्नाटका। तो अब चर्चा करते हैं कि इनमें इलेक्शन किस प्रकार होते हैं। तो जो legislative assembly होती है, विधानसभा में इलेक्शंस डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, जनता खुद चुनती है अपने प्रतिनिधियों को, एमएलएस को। और जो legislative council होती है उसके five six of the member indirectly elect किए जाते हैं डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स के द्वारा, और वन सिक्स जो मेंबर्स हैं वो नॉमिनेट किए जाते हैं गवर्नर के द्वारा। अब जो नॉमिनेट किए गए मेंबर हैं वो अपने अपने फील्ड में अपने अपने एक्सपर्ट होते हैं, उनको इंक्लूड इसलिए किया जाता है ताकि लॉ मेकिंग में एक्सपर्ट और प्रोफेशनल्स का मत रखा जा सके। तो बात करते हैं बिल्स के ऊपर। तो ऑर्डिनरी बिल की हम लोग बात करें तो ऑर्डिनरी बिल legislative council में भी इंट्रोड्यूस हो सकता है और असेंबली में भी इंट्रोड्यूस हो सकता है। मान लीजिए कोई बिल इंट्रोड्यूस हुआ है legislative assembly में, विधानसभा में कोई बिल इंट्रोड्यूस हुआ है, तो वो वहाँ से पास होके जाएगा legislative council के पास। अब legislative council उस बिल का क्या कर सकती है, या तो वो अपना असेंट असेंट दे सकती है, बिल को, बिल पे सहमति दे देगी, या फिर बिल को रिजेक्ट कर देगी, या फिर बिल को लौटा देगी कुछ रिकमेंडेशंस के साथ। और ये काम उन्हें उसे तीन महीने के अंदर अंदर करना है। अगर मान लीजिए अगर वो बिल को लौटा देती है कुछ रिकमेंडेशंस के साथ, तो वो बिल फिर से जाएगा legislative assembly के पास। अब वो लोग इसका क्या करें रिकमेंडेशंस का, या तो वो मान सकते हैं रिकमेंडेशंस को या फिर रिकमेंडेशंस को रिजेक्ट कर सकते हैं। अगर असेंबली रिजेक्ट कर देती है रिकमेंडेशंस को तो वो फिर बिल वहाँ से पास होके दोबारा जाएगा काउंसिल के पास, और अगर काउंसिल दोबारा फिर कुछ रिकमेंडेशन देती है और फिर नहीं मानते हैं वो, तो फिर बिल पास ही माना जाएगा। मतलब ओवरऑल ये कह सकते हैं कि अगर legislative assembly अड़ ही जाए कि हमें बिल पास करना ही है, तो वो बिल फिर पास होके ही रहेगा। legislative council उसका बस क्या कर सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा चार महीने उसको डिले करवा सकती है। तीन महीने के अंदर अंदर उसको पहली बार में जवाब देना है, दूसरी बार फिर जब बिल जाएगा उनके पास तो एक महीने के अंदर उनको डिसीजन लेना है। एक महीने के अंदर डिसीजन नहीं लेते या रिजेक्ट कर देते हैं या कुछ और रिकमेंडेशन दे देते हैं तो फिर बिल पास ही माना जाएगा और वो फिर बिल चला जाएगा गवर्नर के पास। तो चलिए अब बात करते हैं ऐसे बिल जो कि इंट्रोड्यूस किए जाते हैं legislative council में। अगर legislative council में कोई बिल इंट्रोड्यूस हुआ, फिर वो वहाँ से पास होके जाएगा legislative assembly के पास। अब legislative assembly के पास क्या कर सकती है? उस पर अपना सेंट दे सकती है या फिर उस बिल के रिकमेंडेशन दे सकती है या फिर बिल को रिजेक्ट कर सकती है। मान लीजिए अगर कोई बिल उन्होंने रिजेक्ट कर दिया तो फिर जो बिल है वो फिर एंड हो जाएगा, मतलब फिर वो बिल लागू नहीं होगा, उस पर आप कुछ नहीं कर सकते। यहाँ पे असेंबली वाला केस नहीं है कि बिल वापस जाए और फिर वो पास हो जाए, यानी कि वो ओवर राइडिंग पावर्स हैं legislative assembly के पास। और यहाँ पे जो डेडलॉक क्रिएट होता है दोनों हाउसेस के बीच मतभेद जो है, मतलब बिल एक हाउस में पास हो गया, दूसरे में दूसरे में पास नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके लिए कोई जॉइंट सिटिंग का प्रावधान नहीं है जो हमें सेंटर में देखने को मिलता है। सेंटर में जो प्रेसिडेंट है वो जॉइंट सिटिंग करवा सकता है अगर कोई डेडलॉक क्रिएट हो रहा है बिल के पास में तो। नेक्स्ट हम मनी बिल की बात करें तो मनी बिल सिर्फ और सिर्फ विधानसभा में ही इंट्रोड्यूस होगा, legislative assembly में ही इंट्रोड्यूस होगा किसी मंत्री द्वारा, वो विधान परिषद में इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते उसको। और मनी, मनी बिल जब फिर विधान परिषद के पास जाएगा तो वो उसको रिजेक्ट नहीं कर सकती, सिर्फ चौदह दिन के अंदर उसको बिल को लौटाना है विद रिकमेंडेशंस और विदाउट रिकमेंडेशन। और रिकमेंडेशन को मानना ना मानना ये निर्भर करता है विधानसभा के ऊपर, वो बाध्य नहीं है इनके लिए। नेक्स्ट बात करें तो जो नो कॉन्फिडेंस मोशन होता है, जो अविश्वास प्रस्ताव पास किया जाता है, वो सिर्फ और सिर्फ विधानसभा में ही पास होगा, वो विधान परिषद में उसका कोई लेना देना नहीं है, वहाँ पे वो प्रस्ताव नहीं ला सकते। सो नेक्स्ट बात करते हैं जो इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट होते हैं या राज्यसभा के मेंबर्स जो जिनका इलेक्शन होता है, तो वहाँ पे उस इलेक्शंस में ये लोग पार्ट नहीं लेते, यानी कि legislative council उन इलेक्शंस में पार्ट नहीं ले सकती, उनका कोई रोल नहीं है उसमें। जो बजट होता है, बजट इंट्रोड्यूस जो होता है स्टेट में, उस बजट को सिर्फ डिस्कस कर सकते हैं legislative council में। उस डिमांड फॉर ग्रांट्स के लिए legislative council में वोट नहीं दे सकते, legislative council वोट नहीं कर सकती डिमांड ऑफ ग्रांट्स के लिए। तो कुल मिलाकर ये है कि legislative assembly के पास बहुत ज़्यादा पावर्स हैं legislative council से। अब एक सवाल आपके मन में आ रहा होगा कि legislative council को फिर बनाई क्यों गया है, इसके पास इतनी कम पावर्स हैं। और तो एक रीज़न ये है कि भाई legislative assembly में सारे चुने हुए मेंबर्स हैं, जनता के द्वारा चुने गए हैं, तो डेफिनेटली उसके पास ज़्यादा पावर्स होनी चाहिए। अब इसको क्यों बनाया गया है, क्योंकि कुछ क्योंकि इसमें वन सिक्स्थ जो मेंबर्स होते हैं वो एक्सपर्ट्स एक्सपर्ट नॉमिनेट किए जाते हैं डिफरेंट फील्ड्स में, साइंस, टेक्नोलॉजी, सोशल सर्विस वगैरह में एक्सपर्ट्स और प्रोफेशनल्स नॉमिनेट किए जाते हैं गवर्नर द्वारा। तो यहाँ पे उनको एक रिप्रेजेंटेशन मिलता है, एक बेटर माइंडसेट लॉ मेकिंग में हमारे लिए हेल्प करता है। और ये ऐसे लोग होते हैं जो डायरेक्ट इलेक्शंस फेस नहीं कर सकते।
और हम लोग बात करें मिनिस्टर्स या सीएम, वो दोनों हाउसेस में से किसी भी हाउस का हो सकता है। legislative council का भी हो सकता है, legislative assembly का भी हो सकता है, विधानसभा का भी हो सकता है, विधान परिषद का भी हो सकता है। और मान लीजिए कोई बिल बहुत ही जल्दबाजी में पास कर दिया विधानसभा ने, बहुत ही केयरलेस तरीके से, और उस पर ज़्यादा सोच विचार नहीं किया गया है, तो legislative council में उसको एक तरीके से चेक कर सकते हैं वो लोग। तो ये एक और फ़ायदा है legislative council का। तो ये थी आज की वीडियो legislative assembly और legislative council के ऊपर। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करते हैं हमारे चैनल को। वीडियो में कोई मिस्टेक हुई हो या फिर आपका कोई सुझाव हो तो वो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए हमारा चैनल।